राव राम जी मैं नेलम लॉप्तर आप सभी का अपने चैनल पर बहुत से अर्द करते हूं आज मैं बनाने लगी हूं केक केक तो मैंने पहले भी बहुत बनाया मगर आज तो केक बनाऊंगी उसमें बेकिंग सूड़ा बेकिंग पाउडर नहीं यूज करोंगी मैं बताते हू मैं आपको क्या क्या चाहिए मैंने सूजी लिया बड़ी क्टोरी जो बिकुल भरे होई है इतनी मैंने चीन्दी लिया इतना मार्जन ज़रूर रखें मगर एक पूरी क्टोरी अगर है सूजी की तो पॉन ही दें चीन्दी दो सर्वी स्पून लागे दें दाइन मैं बनाना है इसको मैं ने ग्रीज करके रख दिया इसमें पेपर लगाया बाइट पेपर अगर आपके पास बटर पेपरा तो बटर पेपर लगाएं उसमें केक निकलने में बहुत सानी होती है देसीगी से मैं मखन से बढ़ता इसलिए ग्रीज नहीं करती जब हम केक बना आपको बताती जाओंगे अगर मैं आपको ये मैं आपको स्जेस्ट करूंगे आप सुजी को मैक्सिमुम बिगो के रखें एक घंटा पहले मैंने विगो के रखिया उसका रगट बहुत ही अच्छा आता आप ऐसा करके देखें कि बहुत ही बढ़िया बनेगा सबसे पहले मैं करूंगी सबसे पहले मैं करूंगी गैस ओन जो जिसमें हमने बनाना है उसको हम पर हीट करेंगे मैंने नम्क डालके डखना उसके स्पोर्ट के लिए मैंने बीच में रख दिया आप चाहे स्टैंड रख सकते हैं अगर जो भी आपके पास वे लेवल हैब हुआ आप जूज कर सकते हुआ इसको प्रीवेट होने देंगे अभी है हम मिक्सी का जार क्योंके क्वांटिटी जादा है उसकी सूजी की इसमें आपको उताती हुआ तीन चम्मच मैं लोंगी रिफाइंड के सर्विस्पून है टेबल स्पून नहीं सर्विस्पून तीन चम्मच लेने हैं अब मैं डालूंगी इसमें चीज़ मैं इसको करूंगी ग्राइन सूजी इसमें इसमें देखो जब ऐसा हो जाए फिर हम और अंग्रीजियंट्स डालेंगे इसमें कर्ड डाल देंगे जो सूजी मैंने बिगोकर रखी थी अगर जूर्ट पड़ेगी उस दूद में डालेंगे क्यूंकर दूद में मैंने बिगोकर रखी थी जितनी सूजी थी उतना दूद इसमें लग गया था अब अब देखें इसमें डूद की ज़ूर्ट तहाया जाने हैं यह लगता नहीं प्राइब कर लिए को सुजी ने गुब कापी सोग कर लिया देखो बैटर हमारा ऐसा चाहिए ऐसा बैटर त्यार हो गया अब हम डालेंगे इसमें इन्नों पहले के हम डालते थे बेकिन सुड़ा बेकिन फॉड़र अब एक चम्मच इन्नों एक चम्मच बारकर इन्नों डालेंगे और साथी एक चम्मच विनेगर सिर्का बोलते हैं इसको अच्छी बालेंगे और जै मैंने थोड़ा सा ड्राइफूट लिया इसको इसमें एक चम्मच हम डालेंगे आप्टे का इसको अच्छी द्रे मिस करेंगे आट्टा इस रिए डालते हैं जे पिर जाके बैटर में गैठे ना ऐसे इवन ली जे फ्रिस्प्राइट हो जाता बहुत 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 अच्छी द्रा सारे केक में का चेस राता है अब हम जो हमने त्यार किया यह पैर इसमें डाल देंगे पटापट इसमें इसको टैप कर देंगे अब हम इसमें रख देंगे इसको देंगे ठाक इसमें इसको कम से कम 30फाइल से लेकर 40 मituation में चेक करा हुम हमारा ब्लेकन का ट्यार में जाते हैं ज़्याद से कने ब्लब बंड इसको पूरा पकनाय में 42 िपर चल्फ करेंगे फिर बाली से केक हमारा बंड कर ट्यार हो गया अब पस केक बनाने के टाइम जे इंग्रीडियान्स का ध्यान रखें, मेजर्मेंट नीक रखें और जब ग्यास पर रखें, तो स्लोटल मीडियाम हो, हाई नहीं करने भी तो केक बहुत अच्छा बनेंगा आपका भी देखो कितना अच्छा बना है, आप भी बनाएं, खाएं और मेरे को कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा, प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर जूर करें